SPN9news देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं अनुजा। कांग्रेस नेता राहुल गांधी लगातार केंद्र की बीजेपी सरकार पर निशाना साध रहे हैं। बेरोजगारी हो या कोरोना वैक्सीन हो या बेड की कमी, चीन हो या फिर राफेल, राहुल किसी मुद्दे पर मोदी सरकार को घेरना, घेरने से नहीं चूकते हैं। एक बार फिर से राहुल गांधी ने ट्वीट कर मोदी सरकार पर बीजेपी पर निशाना साधा है। उन्होंने ट्वीट में लिखा है कि चलता जा रहा है और भाजपा सरकार का जन उत्पीड़न अभियान, अब चलेगा कांग्रेस का जन जागरण अभियान, अन्याय का जवाब लेकर रहेंगे। उनकी बहन और कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने भी बीजेपी सरकार को घेरा है। उन्होंने उत्तर प्रदेश के कासगंज में पुलिस कस्टडी में एक युवक अल्ताफ अन्य लोगों की मौत को लेकर यूपी सरकार को घेरा है। उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा है कि कासगंज में अल्ताफ, आगरा में अरुण वाल्मीकि और सुल्तानपुर में राजेश कोरी की पुलिस कस्टडी में मौत जैसी घटनाओं ने से साफ है कि रक्षक भक्षक बन चुके हैं और उत्तर प्रदेश पुलिस हिरासत में मौत के मामले में देश में सबसे ऊपर है। भाजपा राज में कानून व्यवस्था पूरी तरह से चौपट है, यहाँ कोई भी सुरक्षित नहीं है। rafale deal में कथित घुसखोरी को लेकर विपक्ष के हल्ला, हल्ला मचाने के बीच नई रिपोर्ट के सामने आने के बाद बीजेपी ने कांग्रेस पर बड़ा हमला किया है। बीजेपी के प्रवक्ता संबित पात्रा ने आईएनसी का मतलब I need commission बताया है और कहा है कि राहुल गांधी को अवश्य इस पर जवाब देना चाहिए। उन्होंने कहा है कि साल 2013 से पहले इस डील के लिए 65 करोड़ रुपए की घूस दी गई थी। बीजेपी के प्रवक्ता संबित पात्रा ने कहा है कि किसकी सरकार में डील हुई यह पता चल गया है और 2007 और 2012 के बीच rafale deal की गई थी, उसमें यह घूस दी गई थी। वहीं बता दें कि कांग्रेस ने आरोप लगाया है कि मोदी सरकार द्वारा rafale deal में भ्रष्टाचार और दफनाने के लिए ऑपरेशन कवर अप चल रहा था। वहीं पिछले पांच सालों में जो आरोप है वो देश की सत्ता को बैठे उच्चतम लोगों तक जा रहा था। और कांग्रेस प्रवक्ता पवन खेड़ा ने कहा है कि 4 अक्टूबर 2018 को बीजेपी के पूर्व मंत्री और एक वरिष्ठ वकील ने तत्कालीन सीबीआई के निर्देश को दस्तावेज सौंपे। 11 अक्टूबर 2018 को मॉरिशस सरकार ने भी सीबीआई को दस्तावेज सौंपे थे। उसके बाद कोई जांच शुरू नहीं होती हुई दिखी। वहीं आधी रात को आलोक वर्मा को हटा दिया जाता है और अपने चहेते नागेश्वर राव को बना दिया जाता है। वहीं बता दें कि 36 महीनों में कई कार्रवाई, कोई कार्रवाई नहीं की गई थी। ये कोई 60 से 65 करोड़ घोटाले का मामला नहीं है, ये सबसे बड़ा रक्षा घोटाला है। आपको हमारी रिपोर्ट कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में लिखिए। बाकी और खबरों के लिए जुड़े रहिए SPN9news के साथ।